Good morning everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 402 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम इंपॉर्टेंट Current Affairs के प्रश्नों पर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है 21 अप्रैल 2021 जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा देश क्वाड देशों में शामिल नहीं है? America, Bharat, Argentina, Japan. Quad देशों में कौन सा देश शामिल नहीं है? देखिए अमेरिका इसमें शामिल है, भारत इसमें शामिल है, जापान इसमें शामिल है, अर्जेंटीना इसमें शामिल नहीं है। तो क्वाड देशों में भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया शामिल है, इसमें अर्जेंटीना शामिल नहीं है। और हाल ही में क्वाड देशों की पहली शिखर बैठक जो है वर्चुअली तरीके से 12 मार्च 2021 को संपन्न हुई, इसलिए न्यूज़ में है। तो भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी संस्थान के अनुसार विश्व में हथियारों का सबसे बड़ा खरीदार कौन है? बताइए, हथियारों का सबसे बड़ा खरीदार कौन है? देखिए भारत है दूसरे स्थान पर, लेकिन इसके ऊपर भी है सऊदी अरब सबसे ज़्यादा। तो Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार विश्व में हथियारों का सबसे बड़ा खरीदार है सऊदी अरब। इसके पश्चात है भारत, और इस संस्था के अनुसार अमेरिका जो है हथियारों का सबसे बड़ा विक्रेता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। एपोफिस निम्नलिखित में से क्या है जो हाल ही में समाचारों में रहा? मछली की एक प्रजाति, तितली की एक प्रजाति, कोई एस्टेरॉयड है क्या, या इनमें से कोई नहीं, कुछ और है? एपोफिस, एपोफिस का मतलब फिश, मच्छी मत समझ लेना इसको, ठीक है। एस्टेरॉयड है ये, क्षुद्र ग्रह है। तो एपोफिस एक क्षुद्र ग्रह है जो 5 से 6 मार्च की मध्य रात्रि को पृथ्वी के निकट से गुजर कर, ठीक है, आगे निकल गया। यूनानी भाषा में एपोफिस का मतलब है तबाही का देवता, ठीक है। देखिए लाखों हजारों एस्टेरॉयड जो है पृथ्वी के पास से गुजरते रहते हैं, जो निकटतम रहते हैं, जिनका आकार बहुत बड़ा होता है, वो न्यूज़ बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 पर आ जाइए। हाल ही में किसे अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है? अनुसूचित जनजाति आयोग जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक संवैधानिक निकाय है, हर्ष चौहान को उसका जो है अध्यक्ष बनाया गया हाल ही में। तो इंदौर के सामाजिक कार्यकर्ता हैं हर्ष चौहान, इनको अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग का अध्यक्ष सरकार ने फरवरी 2021 में नियुक्त किया। इनका इस पद के लिए कार्यकाल होगा 3 वर्ष का।
हाल ही में काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन उत्तर प्रदेश में कहाँ किया गया? झांसी, लखनऊ, सिद्धार्थनगर, कहाँ पर बताइए? सिद्धार्थनगर में। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो हाल ही में तेरह से पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस के बीच काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट में किया गया। और एक स्ट्रॉबेरी महोत्सव है वो यूपी के झांसी में मनाया गया और गुड़ महोत्सव यूपी की राजधानी लखनऊ में मनाया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। बीबीसी का Indian sports women of the year award किसे प्रदान किया गया है? किसको प्रदान किया गया है बीबीसी का Indian sports women of the year? Rani Rampal को नहीं, विनेश फोगाट को नहीं, मनु भाकर को नहीं, कोनेरू हम्पी को। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। रानी रामपाल ये हॉकी की कैप्टन है, हॉकी खेलती हैं। विनेश फोगाट तो कल ही गोल्ड लेकर आई हैं कुछ दिन पहले, ठीक है, न्यूज़ में थी, ठीक है, मतलब रेसलर हैं ये। और मनु भाकर हैं शूटिंग, कोनेरू हम्पी खेलती हैं शतरंज। तो वर्ष 2020 के लिए बीबीसी के Indian sports women of the year पुरस्कार की घोषणा 8 मार्च 2021 को वर्चुअल समारोह में की गई। यह पुरस्कार रैपिड शतरंज की विश्व चैंपियन कोनेरू हम्पी को दिया गया है। यह है विश्व चैंपियन भारतीय कोनेरू हम्पी, ठीक है, शतरंज चेस खेलती हैं ये। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से इक्यावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? इसका उत्तर तो सभी को पता होगा, रजनीकांत, ऑप्शन नंबर ए। तो वर्ष 2019 का इक्यावनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार दक्षिण भारतीय फिल्मों के सुपरस्टार रजनीकांत को प्रदान किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब की गई थी? 2017 में नहीं, 16 में नहीं, 2015 में। ठीक है, 15 में ही आया था नीति आयोग। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को जो है वर्ष 2015 में हरियाणा के पानीपत जिले से प्रारंभ किया गया था। इस योजना के प्रमुख उद्देश्यों में भेदभावपूर्ण लिंग चयन प्रक्रिया का उन्मूलन करना, बालिकाओं का अस्तित्व और उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करना है। बालिकाओं की शिक्षा एवं भागीदारी सुनिश्चित करना भी है। ठीक है, तो जिला हरियाणा का पानीपत है, 2015 की सन है जब ये योजना शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए, हाल ही में विश्व की सबसे पुरानी ज्ञात गुफा चित्रकारी इंडोनेशिया के लैंग तेंदोंग में एक चूना पत्थर की गुफा से मिली है। इस गुफा चित्रकारी में विशाल आकार के मस्से वाले सूकरों को चित्रित किया गया है, ठीक है, यानी सुअरों को।
बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। पैंतालीस हज़ार पाँच सौ साल पुरानी चित्रकारी है ये इंडोनेशिया में जो मिली है। तो हाल ही में पुरातत्वविदों ने इंडोनेशिया में विश्व की सबसे पुरानी गुफा कला की खोज की है, जिसमें एक जंगली सुअर को चित्रित किया गया है। यह चित्र इंडोनेशिया के सुलावेसी द्वीप पर एक सुदूर घाटी लियोंग टेडाग्ने गुफा में पाया गया है और यह चित्रकारी कम से कम पैंतालीस हज़ार पाँच सौ साल पुरानी है। ठीक है, देखिए यह चित्रकारी जो है लाल गेरुए रंग से की गई है। इसमें एक जंगली सुअर को छोटी सी शिखा और आँखों के सामने सींग सदृश आकृति के साथ दर्शाया गया है। ये संभवतः किसी सामाजिक संघर्ष या अन्य स्वरों के बीच संघर्ष की संभावना को व्यक्त करता है। सुलावेसी स्वरों का शिकार मनुष्यों द्वारा कई हजार सालों से किया जा रहा है और ये इस द्वीप के हिमयुगीन शैल कलाओं में सबसे अधिक संख्या में चित्रित जानवर हैं, जो यह दर्शाता है कि लंबे समय से इसका उपयोग या इनका उपयोग भोजन के रूप में किया जाता रहा है। ठीक है, सुलावेसी सुअरों का। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। तो सूकर की जगह कुछ भी दे सकता है वो, कि बुल मिला वहाँ पर, या फिर हिरन मिला, या कुत्ता मिला, या घोड़ा मिला, कुछ भी। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया था क्या? तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पच्चीसवीं जयंती थी क्या? एक सौ पच्चीसवीं थी, एक सौ तीसवीं थी? देखिए सुभाष चंद्र बोस और अंबेडकर में कंफ्यूज मत कर जाना। सुभाष चंद्र बोस जी की एक सौ पच्चीसवीं थी और अंबेडकर जी की थी एक सौ तीसवीं जयंती। पराक्रम दिवस मनाया गया बिल्कुल तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। एक ट्रेन का भी नाम परिवर्तित कर दिया गया, बड़ी फेमस ट्रेन है वो, क्या नाम है उसका बताइए। तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को भारत ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पच्चीसवीं जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया। इस दिन पश्चिम बंगाल के हावड़ा से कालका, ठीक है, हरियाणा के कालका तक चलने वाली हावड़ा एक्सप्रेस का नाम परिवर्तित करके नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। फरवरी 2021 में किस देश ने विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी की है? किसने की है? भारत ने ही की है। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो देखिए 10 से 12 फरवरी 2021 के मध्य बीसवां, ठीक है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित किया गया। और इस शिखर सम्मेलन का विषय या थीम क्या थी? हमारे सामान्य भविष्य को पुनर्स्थापित करना, सभी के लिए सुरक्षित और संरक्षित वातावरण। फिर से सुन लीजिए, हमारे सामान्य भविष्य को पुनर्भाषित करना, पुनर्परिभाषित करना और सभी के लिए सुरक्षित और संरक्षित वातावरण।
क्वेश्चन नंबर बारह है, ग्यारह फरवरी 2021 को world wildlife photographer of the year 2021 पुरस्कार निम्नलिखित में से किसने जीता है? किसको मिला है world wildlife photographer of the year पुरस्कार 2021? रॉबर्ट इरविन। देखिए सुजैन नहीं है, गीथा नहीं है, रॉबर्ट इरविन या स्टीव स्मिथ में से एक उत्तर है। ठीक है, स्टीव स्मिथ नहीं है, Robert Irwin, option number A. तो 11 फरवरी 2021 को world wildlife photographer of the year पुरस्कार 2021 जीता है रॉबर्ट इरविन ने। ठीक है, यही हैं रॉबर्ट इरविन। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। 18 मार्च 2021 को ऑस्कर के लिए नामांकित यानी नॉमिनेटेड होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता कौन हैं? यही हैं, क्या नाम है इनका? इरफान खान तो है नहीं, Riz Ahmed, option number A. तो 18 मार्च 2021 को ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता हैं रिज अहमद। तो पहली बार देखिए ऑस्कर में किसी मुस्लिम एक्टर को लीड एक्टर की कैटेगरी में नॉमिनेटेड किया गया है। रिज अहमद को फिल्म साउंड ऑफ मेटल के लिए इस साल best actor in leading role के लिए नॉमिनेटेड किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। माउंट मेरापी ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? इस पर प्रश्न हो चुका है दो तीन बार, इंपॉर्टेंट है। कहाँ पर है माउंट मेरापी? इंडोनेशिया और इक्वाडोर में कंफ्यूज मत हो जाना, और इटली में भी, भारत में तो है नहीं ये। कहाँ पर है ये? इंडोनेशिया में, ऑप्शन नंबर ए। तो 21 जून 2020 को इंडोनेशिया के एक सक्रिय ज्वालामुखी यानी एक्टिव वोल्केनो माउंट मेरापी में दो बार विस्फोट हुआ। माउंट मेरापी मध्य जावा एवं इंडोनेशिया के योग्याकार्टा प्रांतों के एक विशेष क्षेत्र की सीमा पर स्थित एक सक्रिय स्ट्रेटो ज्वालामुखी है। ठीक है, एक्टिव स्ट्रेटो वोल्केनो। इससे पहले वर्ष 2019 में जो है माउंट मेरापी में हुए ज्वालामुखी विस्फोट के कारण 300 से अधिक लोग मारे गए थे। क्यों आते हैं भूकंप इतने इंडोनेशिया में? देखिए इंडोनेशिया रिंग ऑफ फायर में अवस्थित है। ठीक है, जो प्रशांत महासागर के चारों ओर का एक विशाल क्षेत्र है जहां टेक्टोनिक प्लेट्स आकर मिलती हैं, इसलिए आते हैं और हिलती रहती हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। हाल ही में किस देश के ज्वालामुखी में 900 वर्षों के बाद विस्फोट हुआ है? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इसमें भी कंफ्यूज करेगा आपको इंडोनेशिया, इटली और इक्वाडोर का ऑप्शन देकर। लग रहा है ना किसी हॉलीवुड मूवी का आर्टिफिशियल सीन, लेकिन रियल है ये। ठीक है, आइसलैंड की कहानी है ये, ऑप्शन नंबर सी हाल ही में।
तो आइसलैंड की राजधानी जो है रेक्जाविक से मात्र 25 किलोमीटर की दूरी पर फूटे ज्वालामुखी का लावा जो है काफ़ी दूर तक बहकर आ गया। बीते कई दिनों से इस ज्वालामुखी में हलचल थी। इसके फूटने की आशंका की वजह से शहर के कई इलाकों को खाली करवा दिया गया था। ठीक है, इस बीच 19 मार्च 2021 को रात में नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर इसमें विस्फोट हो गया। इसकी तस्वीरें जो है सोशल मीडिया पर शेयर भी की गई, वायरल भी हुई खूब। ठीक है, जो इस तबाही तबाही को साफ दिखा रही थी। पुलिस और प्रशासन ने, ठीक है, लोगों से इस एरिए को दूर रहने के लिए कहा था और पहले ही खाली करवा दिया था। अभी तक इस विस्फोट में किसी के हताहत होने की आशंका या खबर नहीं आई है। तो 900 वर्षों के बाद फूटा है आइसलैंड का वोल्कानो। ठीक है, और माउंट मेरापी इंडोनेशिया में याद रखना। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस कम से कम एक बार तो कर ही लीजिएगा। कोई भी टेस्ट डाला जाता है इसको इग्नोर ना करें। ठीक है, Current Affairs सेम है सभी के लिए, मतलब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी वही आती है, यूपीएससी में भी, ठीक है, और दूसरे PCS एग्ज़ाम या UPPCS में भी। बस फ़र्क इतना है कि जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड प्रश्न होते हैं ना, जैसे कि विनेश फोगाट ने ये जीता, कोनेरू हम्पी को ये मिला, ये सब चीज़ें यूपीएससी नहीं करती, लेकिन ये वाले प्रश्न करती है यूपीएससी, वोल्केनिक वाले, ठीक है, या हथियारों का सबसे बड़ा विक्रेता, सबसे बड़ा खरीदार कौन है। चलिए इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक बार। बाकी इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर चार सौ दो तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है।